नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों कई बार व्यक्ति को अधिक मेहनत करने के बाद भी आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है जियोतिश के अनुसार ब्यक्ति रविबार के दिन ऐसे कारे कर बैठता है जिसके कार उसे परेशानियों को जहलना पड़ता है यहां दोस्तों कुछ ऐसी चीजों के बारे में हम बताएंगे जिनका सेवन आपको रविबार के दिन नहीं करना चाहिए रभी बार के दिन इन चीजों का सेवन करने से जहां कुंडली में सोरे कमजोर होता है और बहीं परेशानिया भी व्यक्ति को गहर लेती है तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये जानने का प्रियास करेंगे कि आपको रविवार के दिन किन चीजों का सेवन करने से बचना चाहिए दोस्तों करपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप वीडियो की भाबनाओं में खो जाएंगे और वीडियो को लाइक करना भूल जाएंगे आप चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों रविवार के दिन भूल कर भी मसूर की दाल नहीं खानी चाहिए ये दाल भगबान को अरपित नहीं की जाती इस दिन मसूर की दाल बनाना और सेवन करना इसे आशुब माना जाता है इसके अलाबा दोस्तों इस दिन लाल साग भी ना खाएं लाल साग जल्दी ही खराब हो जाता है इसके सेवन से व्यक्ति की उम्र कम हो जाती है आगे दोस्तों बताया गया है कुंडली में सूरे ग्रह कमजोर है तो रविवार के दिन मचली का सेवन ना करें ऐसा करने से आपका सूरे मजबूत होता है दोस्तों बैसे तो गुरुबार को लहसुन और प्याज नहीं खाना चाहिए लेकिन परेशानियों के समय रविवार के दिन भी इन चीजों से परहेज करना चाहिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोजाना इसी परकार के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैणल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन्स जरूर दबाएं दोस्तों मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में तब तक के लिए Stay Motivate Stay Fearless